Horror का नाम देके कुछ नंगा अट्रैक्शन दे देना ये फिल्मों की पुरानी आदत है, और खासकर Bollywood की। तो आज पर बात करते हैं Bollywood में बनी ये एक franchise ghost stories, lust stories, लंड Stories और भूतिया कहानियां। इतने में चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो, मारो उस घंटी और सब्सक्राइब।
मार साले का खोपड़ी तोड़ खोपड़ी तोड़।
Netflix पर Ghost Stories रिलीज हुई और इस Netflix फिल्म ने पूरी तरह से निराश किया है। Bollywood के चार दिग्गज डायरेक्टरों ने मिलकर Netflix के लिए चार शॉर्ट फिल्में बनाई हैं, लेकिन कोई भी फिल्म डराने में नाकाम रहती है। यही नहीं, कहानी का कोई और छोर भी नहीं है। हालांकि Horror फिल्मों के बारे में माना जाता है कि इनमें काल्पनिकता का खूब सहारा लिया जाता है और हॉलीवुड की Horror फिल्मों में इसका जबरदस्त शौक देखने को भी मिलता है, लेकिन Ghost Stories इस मामले में कहीं भी नहीं टिकती है। अनुराग कश्यप और करण जौहर अपनी फिल्मों का तंबू खूब बड़ा तानते हैं। लस्ट Stories के बाद एक बार फिर उनके साथ जोया अख्तर और दिबाकर बैनर्जी भी हैं, लेकिन नतीजा कुछ भी नहीं। Ghost Stories की पहली कहानी जोया अख्तर ने डायरेक्ट की है। जाह्नवी कपूर को धड़क के बाद किसी दूसरी फिल्म में देखने की उम्मीद तमाम लोग लगाए बैठे होंगे। जाह्नवी सिर पर मंडराते कोआ के बीच अपने बॉयफ्रेंड से फोन पर बतियाती दिखती हैं और चाहती है कोई तो कुछ करे, और उसके बाद पहुंच जाती है एक बुजुर्ग बीमार महिला की देखभाल करने जो घर में अकेले रहती है। बुढ़िया को नींद की गोली खिलाकर ये नर्स अपने शादीशुदा बॉयफ्रेंड के साथ इंटीमेट होना चाहती है, लेकिन जिस महिला को वह अभी अभी नींद की गोली खिलाकर आए है वह सोई नहीं है। Ghost Stories की पहली कहानी मौसम सही बनाती है। जाह्नवी कभी लिपस्टिक लगाकर तो कभी उसे पोंछकर Horror फिल्मों में उत्तेजना खड़ा करने वाला रंग भरने की कोशिश करती है, और सुरेखा सीकरी तो है ही, दमदार कलाकार है, लेकिन जोया कहीं से लगता नहीं कि ये कहानी उस डायरेक्टर की है जिसकी पिछली फिल्म गली बॉय है। दूसरा नंबर अनुराग कश्यप का है। अनुराग Horror गढ़ने के लिए स्क्रीन से रंग गायब करते हैं, शोभिता के गर्भवती होने के आसपास सिनेमा गढ़ते हैं, अपने गुरु रामगोपाल वर्मा की तरह एक बच्चा भी कहानी के केंद्र में रखते हैं, लेकिन कहानी जहां से शुरू होती है वहीं पर अटक जाती है। इस कहानी में भी कोवा है, गर्भधारण से लेकर मां बनने की तरकीबें सिखाती किताबें हैं, रिश्तेदारों से चिढ़ता एक कामकाजी पति है और है तमाम सारी गुड़िया। कुछ नहीं है तो वह है कायदे की कहानी। अनुराग की कहानी आपका इम्तिहान लेती है कि क्या Horror के नाम पर आप वीभत्सता देखने को तैयार हैं। फिल्म का ये हिस्सा कोई असर नहीं छोड़ पाता। शोभिता डराती कम है, घिन ज्यादा पैदा करती दिखती है, फिर भी उम्मीद बनी रहती है। इस बार डराने की जिम्मेदारी उन करण जौहर की है जो पिछले साल स्टूडेंट ऑफ the year और कलंक जैसी फिल्मों से दर्शकों को डरा चुके हैं। मृणाल ठाकुर यहाँ एक ऐसी युवती के किरदार में है जिसकी शादी अपनी गुजर चुकी दादी को देख सकने वाले लड़के से होती है। कभी खुशी कभी गम बनाने वाले करण जौहर पांच वाला अनुराग कश्यप बनने को बेकरार दिखते हैं। मृणाल ठाकुर सुपर तीस और बाटला हाउस की मेहनत के कपड़े उतारती दिखती हैं। अविनाश तिवारी अपना करियर शुरू होने से पहले ही उस पर माठा डालते दिखते हैं और कहानी बिना एक बार भी चौंकाए या डराए खत्म हो जाती है। फिल्म से भी बड़ा Horror सुबह आईएमडीबी पर इसकी रेटिंग दिखती है। Netflix के पास भारत में पैर जमाने के लिए करोड़ों अमेरिकी डॉलर हैं। कुछ नहीं है तो इंडियन फैंस की पसंद समझ पाने वाले।